नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं पायल पवार और आप देख रहे हैं वोकल न्यूज़ शहडोल। पीडब्ल्यूडी विभाग की लापरवाही के कारण 30 नवंबर को बंद हो जाएंगी मेडिकल कॉलेज की सभी सेवाएं। शहडोल के मेडिकल कॉलेज का भवन निर्माण एमआरडीसी के माध्यम से कराया गया था और इसके बाद जनवरी 2020 में लोक निर्माण विभाग द्वारा हैंडओवर में लिया गया था, जिसके बाद से ही इस मेडिकल कॉलेज का संचालन शुरू है और अब यहां लगभग 250 से अधिक मरीज भर्ती हैं। किंतु अब इस मेडिकल कॉलेज द्वारा प्रदान की गई सभी जरूरी सेवाएं जल्द ही बंद की जा सकती हैं। दरअसल लोक निर्माण विभाग द्वारा यह मेडिकल कॉलेज हैंडओवर में लिया गया था, जिसके बाद से ही निर्माण एजेंसियों द्वारा सभी जरूरी व्यवस्थाएं जारी रखी गई थी। लेकिन इस कार्य के लिए हस्तांतरण कराए जाने के बाद पीडब्ल्यूडी विभाग ने कार्यरत एजेंसियों पर ध्यान नहीं दिया और सभी व्यवस्थाओं के लिए सिर्फ एक साल तक का ही इन एजेंसियों द्वारा अनुबंध किया गया था और अब इनकी लापरवाही के चलते इस बात को एक साल से भी ज्यादा का समय बीत चुका है, किंतु इनके द्वारा अभी तक संबंधित एजेंसियों को उनके द्वारा प्रदान की जा रही व्यवस्थाओं के लिए भुगतान नहीं किया गया है। एक साल से भी ज्यादा के समय से मेडिकल कॉलेज में इन एजेंसियों द्वारा कई जरूरी सेवाएं जैसे कि लिफ्ट, WTP, STP, ETP, CCTV, AC और इलेक्ट्रिक सेवाएं प्रदान की जा रही थी। तब से पीडब्ल्यूडी विभाग को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था और ना ही इन्हें भुगतान की कोई चिंता सता रही थी। किंतु अब जब एजेंसियों के भुगतान का समय आया है तो ये ये कहकर अपना पल्ला झाड़ दे रहे हैं कि हमारे पास ना तो बजट है और ना ही मैन पावर। इस मेडिकल कॉलेज ने कोरोना काल से ही कई मरीजों को ठीक किया है और सभी जरूरी मेडिकल सेवाएं भी प्रदान की हैं और रोजाना यहां 300 से भी अधिक मरीज चेकअप के लिए आते हैं और ऑपरेशन से लेकर सभी प्रकार की मेडिकल सुविधाएं प्राप्त करते हैं। किंतु अगर ये सेवाएं ही एजेंसियों द्वारा रोक दी गई तो इस मेडिकल कॉलेज में सभी मूलभूत सुविधाएं प्रभावित हो सकती हैं और यहाँ भर्ती मरीजों के लिए परेशानी भी खड़ी हो सकती है। एजेंसियों का कहना है कि उन्होंने संबंधित विभाग को कई बार पत्राचार भी लिखे हैं, किंतु उनकी तरफ से अब तक एक पैसा भुगतान नहीं किया गया है, जिसके बाद अंत में इन एजेंसियों ने 30 नवंबर 2021 के बाद से सभी सेवाएं बंद करने का ऐलान कर दिया है। अब वक्त है कि प्रशासन इस मामले पर कोई बड़ा कदम उठाए, वरना यहां भर्ती मरीजों के लिए बड़ी समस्या खड़ी हो सकती है। साथ ही साथ शहडोल और आसपास के इलाकों से आए लोगों को चेकअप की सुविधा के लिए परेशान होकर किसी अन्य अस्पताल में जाना पड़ेगा। वैसे इस मेडिकल कॉलेज के डीन डॉक्टर मिलिंद शिरालकर का कहना है कि जिले के कमिश्नर व कलेक्टर द्वारा लगातार इस समस्या को लेकर भोपाल में चर्चा जारी है और मेडिकल कॉलेज की सभी सेवाएं इसी तरह आगे भी बहाल रहेंगी। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो और लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।